फ्रेंड्स, प्राकृतिक चारागाह यानी Rangeland धरती का वह टुकड़ा होता है जहाँ पर घास की बहुलता होती है और पालतू अथवा जंगली पशु इनमें चरकर अपना भरण पोषण करते हैं। इन चारागाहों में घास प्रजातियाँ मूल रूप से उसी स्थान पर पाई जाने वाली होती हैं और प्राकृतिक रूप से पैदा होती हैं। ऐसे चारागाहों में घास के मैदान, झाड़ी युक्त भूमि, अर्धशुष्क चारागाह अथवा नम भूमि इत्यादि प्राकृतिक प्रदेश होते हैं। इनमें लंबी कठोर पत्तियों वाली घास भूमि से लेकर स्टेपी तुल्य मैदान शामिल हैं और यहाँ तक कि टुंड्रा प्रदेश के भी भाग शामिल हैं, जहाँ कुछ काई जैसी मामूली वनस्पति प्रजातियाँ पाई जाती हैं और स्थानीय पशुओं के चरने के काम आती है। इन प्राकृतिक चारागाहों में चरने वाले पशुओं को उच्च कोटि का पोषण प्राप्त होता है, क्योंकि यहाँ पाई जाने वाली वनस्पतियों में खाद व कीटनाशी रसायनों का प्रयोग नाम मात्र का भी नहीं होता। ऐसे में यहाँ चरने वाले पशु कृत्रिम चारागाहों की तुलना में ज़्यादा समर्थवान होते हैं। इनका दूध, मांस तथा ऊन काफ़ी साफ सुथरा तथा उच्च कोटि का होता है। ऐसे चारागाहों में बिरले ही सही पर कई पोषण रीतियाँ कार्य करती हैं। इनमें पशुओं के अलावा कई अन्य प्रकार के स्तनधारी, पक्षियाँ, सरीसृप व कीट पतंगे आदि मौजूद होते हैं। वो जीव एक दूसरे को खाकर एक खाद्य जाल का निर्माण करते हैं और हमारे पारिस्थितिक तंत्र को मजबूती प्रदान करते हैं। इन प्राकृतिक चारागाहों में चरने वाले पशु न सिर्फ यहाँ से पोषण प्राप्त करते हैं, बल्कि भ्रमणशील आदत के कारण वो घास के बीजों का प्रकीर्णन दूर दराज के इलाकों में करते हैं। इस तरह से उन वनस्पतियों का फैलाव काफ़ी दूर दराज तक होता है और उन्हें जिंदा रहने के ज़्यादा अवसर प्राप्त होते हैं।